सबसे पहले मैं <clears throat> Rajnikant Dwivedi DSR public school की तरफ से कक्षा सात की हिंदी की पुस्तक का पहला अध्याय कविता हम सब सुमन आप सभी छात्रों के समक्ष लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जिस कविता का नाम है हम सब सुमन। बहुत ही ये सुंदर कविता है। हम सब सुमन, हम सभी लोग, सुमन का अर्थ होता है फूल, हम सभी लोग एक फूल के समान हैं। और ये कविता के कवि श्री द्वारका प्रसाद महेश्वरी जी हैं, जिन्होंने एकता की भावना की सीख इस कविता के माध्यम से हम सभी को दिया है। बहुत ही एक सराहनीय <clears throat> कविता है जिसका नाम हम सब सुमन है। इस कविता को हम पंक्तिबद्ध एक एक शब्द के माध्यम से समझेंगे और इसको देखेंगे। तो चलिए कक्षा सात के सभी छात्र इस कविता को ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। दिया है हम सब सुमन एक उपवन के, उपवन का अर्थ होता है बगीचा। हम सब सुमन एक उपवन के, यानी हम सभी लोग एक फूल के समान हैं और एक फूल यानी एक ही बगीचे में एक खिले हुए फूल के समान होते हैं। हमारा बगीचा एक है। एक हमारी धरती सबकी, हम सभी मनुष्यों की धरती जिसको हम माता का दर्जा दिए हैं, धर हमारी धरती एक ही है सभी के लिए, जिसकी मिट्टी में जन्मे हम, इसी की मिट्टी में हम जन्म लिए हैं। मिली एक ही धूप हमें है, हमें एक ही धूप मिली है, मिली है, यानी सभी मनुष्य सभी जीव जंतु एक ही धूप में पले बढ़े हैं। सींचे गए एक जल से हम, और एक ही जल से, एक ही वर्षा की बूंदों से हमारा पालन पोषण भरण पोषण हुआ है। पले हुए हैं झूल झूल कर पलनों में हम एक पवन के। और इसके साथ साथ एक पवन, पवन माने हवा, वायु, इसके साथ साथ हम पले बढ़े हैं एक ही पलनों के झूलों में, एक ही हवा के झूलों में हम पले पल करके बड़े हुए हैं। इसके आगे हम सब सुमन एक उपवन के, हम सभी मनुष्य, हम सभी जीव जंतु, हम सभी पशु पक्षी एक ही बगीचे के फूल के समान हैं।
आगे कवि ने क्या कहा है? सूरज एक हमारा जिसकी, सूरज एक हमारा जिसकी किरणें उर की कली खिलाती। उर का अर्थ होता है हृदय, किरणें। यहाँ पे कवि ने कहा कि सूरज एक हमारा जिसकी, हम हम सभी जीव जंतु सभी मनुष्य, सभी पशु पक्षी के लिए सूरज एक समान किरणें हमारे हृदय की कलियों को खिलाता, खिलाने का काम करता है, जिससे हमारा हृदय प्रसन्न चित्त खुश हो हो जाता है। एक हमारा चाँद चांदनी, हमारे लिए चंद्रमा की जो भी चांदनी है, जो भी रोशनी है, हम सभी के लिए एक समान रूप से मिलती है, जिसकी हम सबको नहलाती। और उसी रोशनी में, उसी रात की रोशनी में, चंद्रमा की रोशनी हम सबको शीतलता प्रदान करती है। मिले एक से स्वर हमको हैं भ्रमरों के मीठे गुंजन के। इसके साथ साथ हम ही, हम सभी मनुष्य, हम सभी जीव जंतु पशु पक्षियों को एक समान स्वर स्वर का अर्थ होता है आवाज, ध्वनि, एक समान रूप से हमें ध्वनि, आवाज मिला है भ्रमरों के मीठे गुंजन के। जिस प्रकार भ्रमरों यानी भंवरे जो होते हैं, भ्रमरों का अर्थ होता है भंवरे भंवरे जो होते हैं उनके मीठे रस के समान हमें ध्वनि यानी आवाज मिला है। इसके आगे हम देखेंगे, हम सब सुमन एक उपवन के, हम सभी मनुष्य, हम सभी जीव जंतु, हम सभी पशु पक्षी एक ही बगीचे के फूल हैं। रंग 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 के रूप हमारे अलग अलग हैं, क्यारी क्यारी। हम सभी मनुष्यों, हम सभी जीव जंतु, हम हम सभी पशु पक्षियों के रंग रूप भले ही अलग अलग हैं, उन रहन सहन भरण पोषण भले ही अलग अलग रूपों में होता है, लेकिन हम सबसे ही मिलकर है उपवन की शोभा सारी। लेकिन हम हम हमारे एकता का परिचय ही इस उपवन यानी बगीचे की सुंदरता को, की शोभा को बढ़ाता है। यानी हम एक, जब एकता के साथ एक ही उपवन, एक ही बगीचे में के, के समान अगर रहते हैं तो उससे बगीचे की शोभा बढ़ती है। एक हमारा माली, हम सब रहते नीचे एक गगन के। यहाँ पे माली यानी भगवान को कहा गया है। एक हमारा माली, जिस प्रकार माली बगीचे की देखभाल, पेड़ पौधों की देखभाल सिंचा, सींचते हुए करता है, ठीक उसी प्रकार हम सभी मनुष्यों, जीव जंतु, पशु पक्षियों की देखभाल एक ही बगीचे में एक माली के रूप में भगवान एक गगन, गगन का अर्थ होता है आसमान, एक ही आसमान के नीचे भगवान हमारे, हम सभी का की देखभाल एक समान रूप से करते हैं। हम सब सुमन एक उपवन के, हम सभी मनुष्य, सभी जीवंतु, सभी पशु पक्षी एक ही बगीचे के फूल हैं और एक साथ मिलकर के हमें रहना चाहिए। कांटों में खिलकर हम हम सबने, कांटों में खिलकर हम सबने हंस हंस कर है जीना सीखा। यहाँ पे कांटों में खिलकर हम सबने, कवि ने कौन सी भावना प्रकट की है? तो कांटों में, यानी हमारे सामने कितनी भी बाधाएँ, कष्ट, दुख अगर आती है तो भी हमने हँसते हुए जीवन जीने की सीख प्राप्त की है। एक सूत्र में बंधकर हमने हार गले का बनना सीखा। यानी कष्टों, बाधाओं में एक साथ रहते हुए एक सूत्र में, एक सूत्र में बंधते हुए गले का हार, जिस प्रकार गले की हार देखने में अच्छा यानी सुंदर लगता है, ठीक उसी प्रकार हम एक सूत्र में एकता के साथ रहने की सीख ली है। सबके लिए सुगंध हमारी, हम श्रृंगार धनी निर्धन के। हम सभी के लिए एक समान सुगंध के समान होते हैं, भले ही वो व्यक्ति धनी हो या निर्धन यानी गरीब हो। अमीर गरीबी कोई मायने नहीं रखती है। हमें एकता के साथ मिलकर, मिलजुल करके रहने की सीख लेनी चाहिए। हम सब सुमन एक उपवन के, यानी हम सभी लोग एक ही बगीचे के फूल के समान हैं और हमें अपने जीवन में एकता के साथ रहने की सीख लेनी चाहिए। एकता में ही बल है, ये थॉट भी कहा गया है कि एकता में ही बल होता है। वो चाहे देश का विकास में, समाज के विकास में एकता निश्चित तौर से कायम रह, रहती है कि हम एकता के साथ बहुत ही आगे की आगे तक जा सकते हैं। तो आज इस कविता को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। ये बहुत ही सुंदर कविता है। एक साथ जीवन जीने की सीख, मिलजुल करके एकता के साथ रहने की सीख, आपसी भेदभाव नहीं करने की सीख हमें इस कविता से लेनी चाहिए और हमें एक साथ सभी के साथ प्रेम और भाईचारा का रूप प्रदान करते हुए एक साथ समान रूप से जीवन जीने की सीख लेनी चाहिए। कोई भेदभाव नहीं, कोई अमीरी गरीबी नहीं। हमें, हम सभी लोग, हम सभी मनुष्य एक समान हैं, एक ही रूप है हमारे। भले ही हमारा रहन सहन, भरण पोषण अलग अलग हो, लेकिन हम एक ही माली के फूल हैं, एक ही भगवान की का दिया हुआ रूप है और हमें एकता के साथ रहने की सीख लेनी चाहिए। तो आगे देखेंगे हम स, आप सभी छात्रों को गृह कार्य के रूप में ये कठिन शब्द है, जिसको हम देखेंगे। सुमन का अर्थ होता है फूल, उपवन का अर्थ होता है बगीचा, पल्लों का अर्थ होता है झूलों, पवन का अर्थ होता है हवा, उर का अर्थ होता है हृदय, मन, स्वर का अर्थ होता है ध्वनि, आवाज, भ्रमरों का अर्थ होता है भंवरों, शोभा का अर्थ होता है सुंदरता, न्यारी का अर्थ होता है निराली, गगन का अर्थ होता है आसमान, सूत्र का अर्थ होता है धागा, सुगंध का अर्थ होता है खुशबू, श्रृंगार का अर्थ होता है साज सज्जा, सजावट, निर्धन का अर्थ होता है गरीब। इन सभी कठिन शब्दों का अर्थ आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे और याद करेंगे। ये गृह कार्य का आपका गृह कार्य है और आप सभी लोग एकता के साथ रहने की सीख लेंगे। निश्चित तौर से ये कविता आप सभी छात्रों को पसंद आए, आया होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप एकता के साथ रहने की सीख निश्चित तौर से लेंगे और एक साथ मिलजुल करके रहेंगे। इसी के साथ मैं रजनीकांत द्विवेदी आपसे इस उम्मीद के साथ विदा लेता हूं कि फिर मैं आपको आपकी, आपका नेक्स्ट अध्याय यानी अगला अध्याय लेकर उपस्थित रहूंगा। इसके साथ साथ गृह कार्य के रूप में आप लघु उत्तरीय प्रश्न को भी आप अपने नोटबुक में लिखेंगे और इसको याद करेंगे। देखते हैं कि लघु उत्तरीय प्रश्न में क्या क्या दिया गया है। मिली एक ही धूप हमें है से कवि का क्या अभिप्राय है। तो इस कविता को एक एक शब्द का अर्थ मैं भावों के अनुसार आपको मैंने बताया कि मिली एक ही धूप हमें से कवि ने क्या कहना चाहा है, तो इसका उत्तर आप नोटबुक में लिखेंगे और याद करेंगे। अगला क्वेश्चन, भ्रमरों के मीठे गुंजन के रूप में हमें क्या मिले हैं। तो भ्रमरों के मीठे गुंजन के रूप में आप कविता में आपने देखा कि हमें क्या मिला है, इसको आप लिखेंगे और याद करेंगे। उपवन की शोभा किस प्रकार बढ़ती है, हाँ यानी एकता के साथ रहने से, एकदम सीधा इस बात को दर्शाया गया है कि उपवन या अर्थात बगीचा की शोभा एकता के साथ रहने से बढ़ती है। हम किस प्रकार एक सूत्र में बंधे हैं, तो हम एक गले के हार के रूप में एक सूत्र में बंधे हैं। तो ये आप इसको भी आप नोटबुक में लिखेंगे और इसको याद करेंगे। इसी के साथ मैं रजनीकांत द्विवेदी आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।